Hey guys, welcome to MyOnlineCA. मेरा नाम है देव। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं how you can save the taxes with the ELSS mutual funds. जी हाँ, किस तरह से आप यहाँ पे टैक्स सेव कर सकते हैं और अपना जो वेल्थ क्रिएशन क्रिएट कर सकते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा, हमने इन्वेस्टमेंट के ऊपर एक पूरा डेडिकेट अलग से चैनल खोल दिया है जिसका नाम है वेल्थ देखो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यार आपको लिंक मिल जाएगी, तो प्लीज़ हमारे उस चैनल को जाकर एक बार ज़रूर देखिए, काफ़ी अच्छी वहाँ पे वैल्यू हम लोगों ने प्रोवाइड कर रखी है। तो चलिए गाइस वीडियो को करते हैं शुरू। सो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर जो ELSS mutual funds होते हैं उसका आपको किस तरह से यहाँ पे बेनिफिट्स होता है। तो पहली चीज देखिए, जो आपका सेक्शन होता है एटीसी, जहां पे हम लोग इंश्योरेंस डालते हैं, जहां पे हम अपने बच्चों की फीस डालते हैं, जहां पे आपने मान लीजिए पांच साल के लिए कोई एफडी करा रखी है वो हम लोग इंसर्ट करते हैं। उसके अलावा मान लीजिए अगर आपने कोई बेसिकली इंश्योरेंस कोई प्रोडक्ट ले रखा है जिसके अंदर आपका लाइफ इंश्योरेंस हो गया, वो हम लोग इंसर्ट करते हैं। या फिर मान लीजिए हमारा जो कोई टर्म प्लान है वो लोग हम लोग इंसर्ट करते हैं, या अपना PPF हो गया, ठीक है। तो ये सारी चीजें मिला के यहाँ पे आप लोगों को डेढ़ लाख की डिडक्शन मिल जाती है। लेकिन गाइस कई सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके पास में ये सारी चीजें नहीं होती है। तो गाइस अभी जो ट्रेंड आ रहा है, जो नया वाला ट्रेंड है, उसके अंदर लोग जो मैक्सिमम जो डिडक्शन लेना चाहते हैं एडीसी के अंदर, वो चाहते हैं ELSS mutual fund के थ्रू। क्योंकि गाइस ईएलएस जो म्यूचुअल फंड्स है वो आपके जितने भी रिटर्न्स है, चाहे वो आपको एनपीएस से मिलते हैं या पीपीएफ से मिलते हैं या बैंक की एफडी से मिलते हैं, उन सभी को यहाँ पे बीट कर देते हैं। आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, यहाँ पे मनी कंट्रोल के ऊपर जितने भी ईएलएस फंड है उन सबका आप ग्राफ देख सकते हैं, सभी यहाँ पे आपको ग्रीन नजर आएंगे। अगर आप पांच साल का ऑन एंड एवरेज रिटर्न भी उठा के देखेंगे तो आपको हमेशा 15% से यहाँ से ज्यादा रिटर्न मिलेगा। तो गाइस आपको अभी तक जितने भी अपने जो इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट होते हैं, चाहे फिर वो अपने मार्केट लिंक बेसिकली इंश्योरेंस हो गए या पीपीएफ हो गया, एनपीएस हो गया, एफडीज हो गई, ये जितने भी आपके जो प्रोडक्ट है जो आपको एटीसी के अंदर डिडक्शन दिलवाते हैं, उन सभी का जो रिटर्न है वो काफी कम होता है। सेकंड गाइस बेनिफिट ये मिलता है कि जितने भी ईएलएस फंड्स होते हैं मैक्सिमम वो बेसिकली यहाँ पे लार्ज कैप के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। लार्ज कैप की बात करूं अगर मोटा मोटा तो बेसिकली आपका जो निफ्टी फिफ्टी चलता है, जिन लोगों को निफ्टी फिफ्टी के बारे में नहीं पता कि हमारे जो देश की जो टॉप बेसिकली फिफ्टी कंपनीज है या जो हंड्रेड कंपनीज है, केवल उन्हीं के अंदर यहाँ पे जो ईएलएस फंड है वो बेसिकली मोस्टली यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं। थर्ड गाइस आपको एडवांटेज ये मिल जाता है, ये जितने भी ईएलएस फंड्स होते हैं तो गाइस इनको प्रॉपरली एक एक्सपर्ट चलाते हैं, कौन सा स्टॉक्स बाय करना है, कौन सा स्टॉक सेल करना है, कितने प्रोपोर्शनेट में करना है, कितनी क्वांटिटी के अंदर करना है, क्या एक्सपेंस रेशियो होना चाहिए, ये सारी चीजें एक म्यूचुअल फंड हाउस यहाँ पे जो है मेंटेन करता है। उसके साथ में इनके जो बेसिकली एक्सपर्ट होते हैं उनको प्रॉपर सैलरी, उनको प्रॉपर कमीशन मिलता है। इसके अलावा गाइस जो ईएलएस फंड है उसके अंदर आप चाहे तो लमसम इन्वेस्ट कर सकते हैं या फिर एसआईपी रूट के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हैं, जहां पे आप सौ रुपए की भी इस एसआईपी से अपनी यहाँ पे शुरुआत कर सकते हैं। अब गाइस ये तो हो गई बात हमारे सारे के सारे बेनिफिट्स की। अब मैं यहाँ पे कुछ डिसएडवांटेज की भी बात कर लेता हूं, वो भी आपको यहाँ पे जानना जरूरी है। पहली चीज गाइस, इसके अंदर आपका लॉक इन पीरियड रहता है तीन साल का। जी हाँ, मतलब तीन साल के पहले आप इन जो फंड्स है, आपने जो भी पैसा इसके अंदर इन्वेस्ट किया ईएलएस फंड्स के अंदर, उनको आप बेसिकली यहाँ पे विड्रॉल नहीं कर सकते।
ना ही गाइस इसमें प्री मैच्योर विड्रॉल की फैसिलिटी होती है। मतलब आप देखेंगे जितने भी हमारे अदर प्रोडक्ट्स होते हैं उसके अंदर मान लीजिए इमरजेंसी केसेस में आप वहां पे विड्रॉल कर सकते हैं, लेकिन गाइस जो ईएलएस फंड है उसमें बेसिकली आप तीन साल के पहले उनको नहीं तोड़ पाएंगे। सेकंड थिंग गाइस, आप मैक्सिमम यहाँ पे डेढ़ लाख का ही इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, मतलब इन्वेस्टमेंट ज्यादा कर सकते हैं, लेकिन आपको जो टैक्स की छूट मिलने वाली, जो मैक्सिमम डिडक्शन मिलेगी वो सिर्फ डेढ़ लाख रुपए की ही मिलेगी। डेढ़ लाख का अगर मैं मोटा मोटा हिसाब करूं तो छियालीस हजार आठ सौ रुपए का आपका यहाँ पे टैक्स जो है यहाँ पे सेव हो जाता है। फोर्थ डिसएडवांटेज गाइस ये कि जब भी तीन साल होंगे और तीन साल बाद में मान लीजिए उन फंड्स को अगर आप मान लीजिए विड्रॉल करते हैं तो आपको जो भी प्रॉफिट होगा, जो भी कैपिटल गेन होगा, तो एक लाख तक का कैपिटल गेन आपका माफ होता है, एग्जेम्प्ट होता है, टैक्स फ्री होता है, वहां पे कोई भी टैक्स नहीं लगता। लेकिन अगर एक लाख के ऊपर आपका टैक्स बेसिकली अगर बेनिफिट है, अगर आपको प्रॉफिट हुआ एक लाख के ऊपर, तो उसके ऊपर आपका ten percent long term capital gain लग जाता है। अब बात करूंगा गाइस कुछ मिस्टेक्स की। जब भी लोग जो ELSS mutual fund के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो वो लोग क्या मिस्टेक करते हैं। तो गाइस सबसे पहली मिस्टेक और सबसे बड़ी मिस्टेक ये कि हम लोग जनवरी और मार्च आने का वेट करते रहते हैं। क्यों? क्योंकि जनवरी और मार्च के अंदर ही हमें याद आता है कि हमें अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करनी है। तो उस टाइम पे बेसिकली हम लोग चेक करते हैं कि हमारा एटीसी कितना पड़ा हुआ है और जितना हमारा गैप दिख रहा होता है एक साथ ही उठा के हम लोग ELSS mutual fund के अंदर इन्वेस्ट कर देते हैं, जो कि एक गलती है। आपको हमेशा एसआईपी रूट के थ्रू ही यहाँ पे ELSS mutual fund के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। क्यों? उसका रीजन ये है, अगर आप एसआईपी के थ्रू करेंगे तो यहाँ पे आपको रूपी कॉस्ट एवरेजिंग का बेनिफिट मिल जाता है। इसका मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं। मान लीजिए आज से अगर आपने इन्वेस्ट करना स्टार्ट किया तो मान लीजिए थोड़े दिनों बाद में मान लीजिए मार्केट अगर अप है तो आपको कम यूनिट्स मिलेगी, उसके बाद मान लीजिए मार्केट क्रैश हो जाता है तो आपको ज्यादा यूनिट मिलेगी। तो गाइस आपकी जो होल्डिंग कॉस्ट है, आपकी जो बाइंग कॉस्ट है, वो बेसिकली यहाँ पे एवरेज हो जाती है। साथ में गाइस एक और गलती ये करते हैं लोग, बेसिकली जो म्यूचुअल फंड ईएलएस के अंदर इन्वेस्ट करते हैं वो बेसिकली किसी एजेंट के थ्रू करते हैं। मैं आप लोगों को सजेशन करूंगा, अब बहुत सारी यहाँ पे ऐप्स आ चुकी हैं, ग्रो है, पेटीएम मनी है, कुवेरा है, जीरोधा का कॉइन है, तो ये जितने भी प्लेटफॉर्म्स है उन सभी के ऊपर जो है डायरेक्ट प्लान्स चलते हैं म्यूचुअल फंड्स के। तो उन ELSS mutual funds के डायरेक्ट प्लान्स के अंदर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। साथ में गाइस आपको जो इन्वेस्टमेंट करनी है वो हमेशा ग्रोथ वाले प्लान के अंदर करनी है। इसके अंदर आपको dividend pay out and dividend reinvestment दोनों टाइप के आपको प्लान मिलते हैं, लेकिन आपको हमेशा जो इन्वेस्टमेंट करनी है वो ग्रोथ वाले प्लान के अंदर करनी है। इसके बाद में गाइस लोग एक और गलती ये करते हैं, जैसे ही तीन साल खत्म होते हैं वो अपना जो भी फंड होता है उसमें से पैसा विड्रॉल कर लेते हैं। आपको देखिए हमेशा ध्यान रखना है, जो म्यूचुअल फंड्स होते हैं वो ऑब्वियसली सारे इक्विटी के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। तो अगर इक्विटी का मैं फंडे की बात करूं तो आपको मिनिमम यहाँ पे दस से पंद्रह साल का एटलीस्ट होल्डिंग हमेशा ही रखना चाहिए ताकि आपको अच्छे खासे प्रॉफिट हो सके। गाइस तीन साल बाद मैच्योर होने के बाद में भी आप जो यहाँ पे दस पंद्रह साल के लिए अपना जहां होल्डिंग रख सकते हैं इन ELSS mutual funds के अंदर। तो गाइस मैंने आपको ये कि पूरा ओवरव्यू दे दिया, मैंने आपको बेनिफिट्स भी बता दिए, डिसएडवांटेज भी बता दिए और मैंने आपको कुछ मिस्टेक्स भी बता दी जब हम लोग ELSS mutual fund के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। अब गाइस टॉप के ELSS mutual fund कौन से हैं इसके ऊपर मैं एक अगला वीडियो बताऊंगा जिसके अंदर आपको डिटेल के अंदर बात करने वाला हूं। तो तब तक के लिए इतना ही। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आपके कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर मेंशन कीजिए। Thank you guys, thank you very much.